गुड मॉर्निंग, सुप्रभात साथियों, आप सभी का Crack Exam Online के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम 10वीं क्लास के वस्तुनिष्ठ प्रश्न करने वाले हैं साथियों, जो कि आपके रीट के एग्जाम में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण योगदान देने वाले हैं। क्वेश्चन को शुरू करने से पहले आप एक बार वीडियो को सभी साथियों के साथ शेयर कर दीजिए और लाइक कीजिए। जो साथी चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर ले। ये चैप्टर आपके रहने वाले हैं, इन चैप्टरों से क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ लिए गए हैं। और साथियों आप देखोगे कि किस प्रकार की ये क्वेश्चन जो है, यहीं से RBSE की ये जो बुक है यहाँ से क्वेश्चन आपके बोर्ड ने पूछे हुए हैं। बहुत ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो हम डिस्कस करेंगे और बोर्ड ने पूछ रखे हैं साथियों। बहुत अच्छा वीडियो रहने वाला है। इसी प्रकार मैं सभी RBSE की बुक जैसे सिक्स्थ क्लास हो, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth तक के हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न करने वाले हैं, अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहता है तब। कालीबंगा राजस्थान के किस जिले में स्थित है? कालीबंगा का वैसे ही हम डिस्कस कर चुके हैं, बहुत बार एग्जाम में आती है। तो कालीबंगा जो आती है राजस्थान हमारे हनुमानगढ़ के अंदर आती है, कालीबंगा हनुमानगढ़ हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजपूतों को अग्निकुंड से उत्पत्ति का सिद्धांत किसने दिया था? राजपूतों को अग्निकुंड की बात करते हैं तो चंद्रबरदाई का नाम ध्यान आना चाहिए। चंद्रबरदाई ने एक पुस्तक लिखी थी पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो पुस्तक लिखी जिसमें ये वर्णन देखने को मिलता है। पृथ्वीराज रासो पुस्तक भी ध्यान रखनी है साथियों। उसके नेक्स्ट है, पद्मिनी किस शासक की पत्नी थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछ लिया गया है। पद्मिनी की अगर बात करें, रतन सिंह की पत्नी थी साथियों, रतन सिंह की पत्नी थी। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात आती है, रावल शाखा का अंतिम, रावल उपाधि का उपयोग करने वाला अंतिम राजा रतन सिंह हो जाएगा। इसके बाद जो हमारी है ना राणा महाराणा वाली वो शुरू हो जाते हैं, वो आ जाते हैं। ये चीज थोड़ी सी ध्यान रखने वाली बात थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, पृथ्वीराज तृतीय ने किस वर्ष महोबा के चंदेल शासक को परास्त किया था? मात्र साथियों मानकर चलो दस एक मिनट का वीडियो ये रहने वाला है। पृथ्वीराज तृतीय ने महोबा के बात में बात की जा रही है, और जैसे भंडारकों का दमन किया था ना, उसी समय की बात है ये। पृथ्वीराज तृतीय ने भंडारकों का जो दमन किया था उस समय की बात है, यानी ग्यारह सौ बयासी ईस्वी की बात है। इसमें आपके तराइन के युद्ध आ जाते हैं साथियों, ग्यारह सौ इक्यानवे बानवे वाले जो आपको याद आने चाहिए। नेक्स्ट है, कृष्णा कुमारी किस राज्य की राजकुमारी थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछ लिया गया है। ये कृष्णा कुमारी वाला विवाद है ना, बहुत ही चर्चा में रहता है, तो इसमें आपको ध्यान रखना है कृष्णा कुमारी मेवाड़ से संबंधित थी। मेवाड़ के साथियों भीम सिंह की पुत्री थी, मेवाड़ के भीम सिंह की पुत्री थी साथियों, ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट पे हम चलते हैं साथियों, निम्न में से कौन पंचपीरों में शामिल यहाँ पर नहीं है? लोग देवी देवताओं से संबंधित ये क्वेश्चन है, कौन पंचपीरों में नहीं आते हैं? तो पाबू जी है, रामदेव जी है, गोगा जी है, लेकिन तेजा जी इसके अंदर पंचपीरों में अंदर शामिल नहीं आते हैं साथियों। तेजा जी का जन्म किस जिले में हुआ था? तेजा जी का जन्म अगर साथियों हम बात करें तो नागौर इसके लिए राइट हो जाएगा। तेजा जी का जन्म नागौर इसके लिए राइट हो जाएगा साथियों। ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुत अच्छा है, धन्ना किसके शिष्य थे? धन्ना किसके शिष्य थे साथियों? आपको जो धर्म आंदोलन स्टार्ट किया ना किन्होंने, तो धन्ना जी का नाम है ध्यान आना चाहिए। तो धन्ना जी जो शिष्य रहते हैं रामानंद जी के शिष्य रहेंगे, रामानंद जी हो जाएंगे। बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक की बात करें, बिश्नोई यानी बीस प्लस नौ, बीस प्लस नौ इन्होंने उपदेश दिए, इसलिए जाम्भोजी इसके लिए बिल्कुल राइट हो जाएगा। जाम्भोजी इसके लिए राइट हो जाएगा साथियों। बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में आए हुए हैं साथियों, ऐसा नहीं है। और ये जो क्वेश्चन लिए गए हैं RBSE की टेंथ क्लास के बुक के क्वेश्चन है साथियों, टेंथ क्लास के बुक के क्वेश्चन है। इसी प्रकार मैं आपको अन्य बुक भी करवाने वाला हूं, आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहता है तब। भरतहरी का मेला आपको ध्यान आना चाहिए, भरतहरी का नाम लेते ही भरतहरी का मेला साथियों अलवर के अंदर लगता है। बूंदी में कजली तीज का पर्व किस माह में मनाया जाता है? कजली तीज का त्यौहार, कजली तीज को हम बूढ़ी तीज, सातुड़ी तीज, कजली तीज को सातुड़ी तीज के नाम से भी जानते हैं, बड़ी बूढ़ी सातुड़ी इसको जानते हैं। तो साथियों भाद्रपद के अंदर बनाई जाती है। भाद्रपद के अंदर आपका जो कृष्ण पक्ष रहता है, कृष्ण पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है। वहीं पर अगर हम बात करें श्रावण के शुक्ल पक्ष के अंदर, श्रावण के शुक्ल पक्ष की तृतीया को साथियों ध्यान आना चाहिए आपको, छोटी तीज वाला भी साथ के साथ ध्यान आ जाना चाहिए। ये चीजें आपको थोड़ी सी साथ के साथ ध्यान रखनी है। राजस्थान में ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। राजस्थान के अंदर लठमार होली कहाँ खेली जाती है? लठमार होली का नाम लेते ही आपको महावीर जी, श्री महावीर जी करौली का नाम ध्यान आना चाहिए। श्री महावीर जी यहाँ लठमार होली खेली जाती है। निम्न में से कौन सा त्यौहार ईसाई धर्म से संबंधित नहीं है? गुड फ्राइडे, क्रिसमस, ईस्टर, ये तो सभी के सभी हैं, लेकिन नौ रोजे आपके नहीं होगा, यहाँ पर राइट हो जाएगा आंसर। इसमें आपको सुमेलित करने वाला एक क्वेश्चन है साथियों, जो कि मैं आपके लिए लेकर आया हूं। इसी बुक में से क्वेश्चन लिए गए हैं, मेला और स्थान दे रखा है। वहीं अगर हम बात करें कपिल मुनि का मेला, आप सभी को ध्यान आना चाहिए, कोलायत के अंदर कपिल मुनि का मेला लगता है साथियों। अगर वहां पर अगर मैं बात करूं आपसे, श्री महावीर जी का मेला जो है सवाई माधोपुर के अंदर लगता है। करणी माता का मेला आपको ध्यान आना चाहिए, देशनोक के अंदर लगता है। कल्याण जी का मेला डिग्गी के अंदर, डिग्गी कल्याण जी का मेला आप सभी को ध्यान आना चाहिए साथियों। नेक्स्ट हम चलते हैं, कस-, कसुमल रंग कौन सा है? आप सोचोगे ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ गया तो आप सोचोगे कहां से पूछ लिए गए हैं, ये RBSE की बुक में क्वेश्चन दे रखे हैं साथियों। कसुमल रंग साथियों अगर बात करें तो लाल रंग को कसुमल रंग कहा जाता है। सीकर जिले का कौन सा स्थान गोटा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? बात यहाँ पर सीकर के स्थान का है, गोटा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, तो खंडेला इसके लिए राइट रहने वाला है। खंडेला गोटा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। बोरला नामक आभूषण स्त्रियां कहां पर धारण करती है? बोरला अगर बात की जाए तो बोरला हमारा सिर पर धारण किया जाता है, सिर के ऊपर बोरला धारण किया जाता है साथियों। नेक्स्ट है, दांतों के बीच में सोने की कील जड़वाना क्या कहलाता है? साथियों आभूषण वाला वीडियो नहीं देखा ना तो आप जाकर जरूर देखना, जितने भी आभूषण से संबंधित प्रीवियस ईयर पेपर है वो करवा रखे हैं आपको। आभूषण से संबंधित प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी एमसीक्यू आपको करवाए गए हैं, वो जाकर देख लेना और शॉर्ट नोट वाला वीडियो भी जरूर देखना साथियों। अंतिम समय में आपको बहुत एक निर्णायक साबित रहने वाली हैं चीजें।
तो दांतों के बीच जो हो जाएगा चूप हो जाएगा साथियों। थेवा कला के लिए कौन सा जिला जाना जाता है? थेवा कला का नाम लेते ही आपको प्रतापगढ़ का नाम ध्यान आना चाहिए। प्रतापगढ़ इसके लिए बिल्कुल राइट हो जाएगा साथियों। नेक्स्ट हम चलते हैं, सुमेलित करना है, आभूषण दे रखे हैं, धारण करने का स्थान हमको सुमेलित करना है। तो अगर हम पर बात की जाए पीपल पत्रा, आप सभी को ध्यान आना चाहिए कि कान में धारण किया जाता है। पीपल पत्रा आपका कान में धारण किया जाता है, दामना आपका उंगली के अंदर धारण किया जाता है। वहीं पर अगर मैं बोरला की बात करूं तो सिर के ऊपर धारण किया जाता है। और बात की जाए ठूसी की साथियों तो ठूसी कंठ में धारण किया जाता है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें या एक बार वीडियो को पॉज कर, करके एक बार इसको थोड़ा सा रिवाइज दोबारा कर लें कि ठूसी कंठ के अंदर है, पीपल पत्रा कान में, दामना उंगली के अंदर, बोरला आपका सिर में हो जाएगा। वीडियो को पॉज करके रिवाइज जरूर कर लें इस चीज। नेक्स्ट है साथियों, पिछवाई चित्रांकन किस चित्रशैली की विशेषता है? पिछवाइयों की बात अगर आती है तो पिछवाई का नाम लेते ही आपको नाथ द्वारा का नाम ध्यान आ जाना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें बनी ठनी की, तो किस चित्रशैली से संबंधित है? बनी ठनी, बनी ठनी का नाम लेते ही किशनगढ़ का नाम, पिछवाई का नाम लेते ही नाथ द्वारा, बनी ठनी का नाम लेते ही किशनगढ़ का नाम ध्यान आ जाना चाहिए। जमुना दास, छोटे लाल, बक्साराम, नंदलाल चित्रकला किस शैली से संबंधित है? ये क्वेश्चन RBSE की बुक में है साथियों, और बोर्ड ये क्वेश्चन पूछता है, आरएसएसएम भी यहीं से क्वेश्चन पूछता है। ये क्वेश्चन अगर आप देख रहे हैं, प्रीवियस ईयर देखें तो आपको पता चलेगा इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। तो राइट इसके लिए क्या करेंगे, अलवर शैली से संबंधित हो जाएंगे साथियों। बक्साराम, नंदलाल जो है अलवर शैली राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों, जयपुर राज्य के अंदर उस कारखाने का नाम बताना है जहां कलाकार चित्र या लघु चित्र बनाते थे। कलाकार चित्र या लघु चित्र कहां बनाते थे? जयपुर के कारखाने का नाम अगर हम बात करें, देखिए साथियों सूत्र खाना लिखा हुआ है, ये नहीं है, ध्यान से देखना, सूरत खाना है वो। तो ऑप्शन को बड़े अच्छे से देखना है, थोड़ा सा देखो कंफ्यूजिंग पैदा करने वाला है और हम जस्ट टिक कर जाते, तो ये बात यहाँ पर नहीं है, सूरत खाना इसके लिए राइट रहने वाला है। ऑप्शन को बड़े ध्यान से देखना है। पक्षियों को महत्व देने वाली शैली की अगर चित्र शैली की बात करें तो पक्षियों का महत्व देते ही आपको बूंदी शैली का नाम ध्यान आना चाहिए साथियों, बूंदी शैली का नाम ध्यान आना चाहिए। नेक्स्ट हम चलते हैं, सांझी का संबंध किस देवी से है? हाल ही में कुछ कौन सा सीटी के एग्जाम में ये बात यहीं से कुछ इसी प्रकार के ऑप्शन उसमें दिए हुए थे साथियों। सांझी का संबंध आपका अगर पूछा जाए तो पार्वती आप टिक कर दोगे। सीटी के एग्जाम में आया हुआ है, हाल ही में मैं चर्चा करूं, पीछे भी पूछा गया होगा अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर देखे हैं तो, लेकिन मैं हाल ही में चर्चा में बता रहा हूं आपको। फड़ वाचन का कार्य कौन करता है साथियों? तो फड़ वाचन का कार्य भोपे करते हैं। नेक्स्ट हमारा है मांगीलाल मिस्त्री की प्रसिद्धि का क्षेत्र कौन सा है? मांगीलाल मिस्त्री साथियों कावड़ उसके संबंधित हो जाएंगे। मांगीलाल मिस्त्री आपके कावड़ से संबंधित हो जाएंगे साथियों, कावड़ से संबंधित हो जाएंगे। फड़ से संबंधित श्रीलाल जोशी किस जिले के निवासी हैं? फड़ से संबंधित हो जाएगा श्रीलाल जोशी। इसमें क्वेश्चन आया हुआ था कि सीटी के एग्जाम में श्रीलाल जोशी किससे संबंधित है, तो फड़ से संबंधित हो गया, और है कहां से, तो भीलवाड़ा इसके लिए राइट हो जाएगा। आपका नेक्स्ट है सोजत किसके लिए प्रसिद्ध है साथियों? आप सभी को पता होगा सोजत की मेहंदी को जीआई टैग भी मिला हुआ है, जीआई टैग सोजत की मेहंदी को मिला था, तो इसमें बात मेहंदी की आ जाएगी, ये राइट हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट हम चलते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस दुर्ग के लिए कहा गया है कि यह दुर्ग जो है बख्तरबंद है? यह दुर्ग जो है बख्तरबंद है, तो आपको ध्यान आना चाहिए रणथंभौर के किले का नाम ध्यान आना चाहिए। यहाँ पर एक जैसे नौ महल किस किले के अंदर है, आपको ध्यान आना चाहिए। माधो सिंह, माधो सिंह इनका निर्माण करवाता है अपनी नौ पासवानों के लिए, माधो सिंह निर्माण करवाता है साथियों, तो राइट क्या हो जाएगा, नाहरगढ़ के अंदर बने हुए हैं, नौ एक जैसे महल बने हैं, माधो सिंह अपनी पासवानों के लिए उनका निर्माण करवाता है। अकबर का दुर्ग कहा जाता है, अकबर का दुर्ग साथियों मैगजीन का दुर्ग अजमेर दुर्ग को कहा जाता है। मैगजीन का किला, अकबर का किला, अजमेर का किला, अकबर दुर्ग, ये इसके लिए बिल्कुल राइट बातें हो जाएगी। हर्षद माता मंदिर कहाँ पर है? हर्षद माता मंदिर पूछना चाहता है साथियों, तो इसके लिए क्या राइट कर देंगे, आभानेरी, आभानेरी दौसा, आभानेरी के अंदर आपका हर्षद माता मंदिर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, आपको कुछ छतरियां वगैरह दे रखी है और इनको सुमेलित करना है। संबंधित स्थल दे रखे हैं, गोपाल सिंह की छतरी, मूसी महारानी की छतरी। अगर मैं आपको यहां से बात करूं कि मूसी महारानी की छतरी कहां पर है, मूसी महारानी की छतरी की अगर हम बात करें तो आपको अलवर का नाम ध्यान आना चाहिए। वहीं पर चौरासी खंभों की छतरी की बात करें, चौरासी खंभों की छतरी की अगर बात करें तो वो आपको बूंदी का नाम ध्यान आता है। इसमें साथियों मूसी महारानी की छतरी आपकी अलवर के अंदर आ गई। वहीं पर ईश्वरी सिंह की छतरी की बात, बात करें तो गैटोर इसके लिए राइट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम जसवंत थड़ा की बात करें तो आपका जोधपुर राइट हो जाएगा। गोपाल सिंह की छतरी की बात करें तो करौली राइट हो जाएगा। एक बार इसको पॉज कर कर थोड़ा सा दोबारा चेक कर ले। मूसी महारानी की छतरी अलवर के अंदर है, ईश्वर की ईश्वरी सिंह की गैटोर में, जसवंत थड़ा जोधपुर में, गोपाल सिंह की छतरी करौली में हो जाएगा। क्वेश्चन यहीं से एग्जामिनर पूछता है साथियों। नेक्स्ट है पटेलिया बिछिया लालर क्या है? पटेलिया बिछिया लालर ये एक प्रकार के लोक नृत्य, सॉरी साथियों लोक नृत्य नहीं है, लोकगीत है ये। ये क्या है? लोकगीत इसके लिए राइट हो जाएगा। लोकगीत आप टिक कर लेना, लोक नृत्य नहीं लोकगीत हो जाएगा। ऑप्शन को ध्यान से पढ़कर ही टिक करना, जल्दबाजी मत करना। जैसे अभी हमने ये गलती कर दी तो ये गलती नहीं करनी है। लांगुरिया गीत किस देवी देवता से संबंधित है? लांगुरिया गीत का नाम लेते ही आपको केला देवी ध्यान आना चाहिए, केला देवी करौली ध्यान आना चाहिए। अल्लाह जिलाबाई की प्रसिद्धि अगर बात की जाती है अल्लाह जिलाबाई की, तो मांड गायन शैली आपको ध्यान आना चाहिए। मांड गायन से गायन शैली से संबंधित अल्लाह जिलाबाई हो जाएगी। नेक्स्ट पे हम चलते हैं, गींदड़ नृत्य का संबंध राजस्थान में किस क्षेत्र से है?
तो बात यहाँ पर गिंदर नृत्य की की जाए तो शेखावाटी क्षेत्र से संबंधित हो जाएगा। कच्ची घोड़ी नृत्य किस अवसर पर किया जाता है साथियों? एक लकड़ी की बनी हुई घोड़ी, एक पुरुष के, ये पुरुष प्रधान नृत्य है, मतलब पुरुषों के द्वारा किया जाता है और विवाह के अवसर पर साथियों ये नृत्य किया जाता है। ढोल नृत्य जो आपका प्रसिद्ध है साथियों, जालोर क्षेत्र में आपका ढोल नृत्य प्रसिद्ध हो जाएगा, ढोल नृत्य जालोर हो जाएगा। लच्छीराम का संबंध किस लोक नाट्य से है? अगर आपको वीडियो थोड़ा तेज लगे या धीरे लगे तो आप उस अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर लेना। लच्छीराम अगर हम बात करें साथियों लच्छीराम की, तो इसके लिए आपका राइट यहाँ पर आप कमेंट करके बताएं कि इसके लिए राइट क्या रहेगा। लच्छीराम के लिए आपका क्या राइट रहने वाला है? चार बेत कहाँ का प्रसिद्ध लोक नाट्य है? चार बेत की यहाँ पर बात की जा रही है साथियों। चार बेत अगर हम बात करें तो इसके लिए आपका राइट रहेगा चार बेत टोंक का हो जाएगा। चार बेत कहाँ का हो जाएगा साथियों? टोंक इसके लिए राइट हो जाएगा। आप ये इतने लच्छीराम का संबंध किस लोकनाट्य से है कमेंट करके बताएं साथियों। साथियों अगर बात हम लच्छीराम की करें तो इसके लिए आप क्या टिक कर दोगे? कुचामनी ख्याल है, टिक हो जाएगा। सभी का यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा? कुचामनी ख्याल इसके लिए लच्छीराम का हो जाएगा साथियों। नेक्स्ट पे हम चलते हैं। बातारी फुलवाड़ी किसकी रचना है? बातारी फुलवाड़ी बोल दो, फुलवाड़ी बोल दो, ये किसकी है? विजयदान देथा इसके लिए राइट हो जाएगा। जिस काव्य ग्रंथ में किसी राजा की कृति की विजय का हो वर्णन, चाहे युद्ध का, वीरताओं का, उसकी चीजों का वर्णन अगर हमें देखने को मिलता है, उस वाले ग्रंथ को क्या क्या है? रासो कहा जाता है। उसकी कृति, विजय, युद्ध, वीरताओं का वर्णन उसमें हमको देखने को मिलता है साथियों। नेक्स्ट है मेयो कॉलेज की स्थापना किस वर्ष के अंदर की गई थी? बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, बहुत ज्यादा बार आता है। एक ध्यान रखना है, मेयो कॉलेज ये आपका अजमेर हो जाएगा। कहाँ पर है साथियों? अजमेर में हो जाएगा और अठारह सौ पचहत्तर के अंदर स्थापना आ जाएगी। केवला घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान किस जिले के अंदर आता है? केवला देव घना राष्ट्रीय पक्षी विहार भरतपुर इसके लिए राइट हो जाएगा। किस गढ़ के लिए जेम्स टोड ने कहा था यदि उन्हें राजस्थान में एक जागीर पेशकश की जाए तो वह इस गढ़ को चुनेंगे? आपने अगर प्रीवियस ईयर देखे हैं तो आपको पता चल रहा है कि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं और ये क्वेश्चन RBSE की बुक्स में अगर देखो साथियों हूबहू दे रखा है। तो उन्होंने जेम्स टोड ने ये बात भैंसरोडगढ़ के लिए बोली थी, भैंसरोडगढ़ इसके लिए राइट हो जाएगा। हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? हवा महल का निर्माण साथियों आपको ध्यान आना चाहिए सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी के अंदर होता है। पांच मंजिला इमारत है, सवाई प्रताप सिंह जी के द्वारा निर्माण करवाया जाता है। पांच मंजिला इमारत सवाई प्रताप सिंह जी के द्वारा निर्माण। ये देखिए सरदानाथ जी का आश्रम साथियों कहाँ पर है? सरदानाथ जी का आश्रम पूछना चाहता है, श्रीनाथ जी नहीं है, सरदानाथ जी ही है। तो इसके लिए राइट क्या हो जाएगा आपका? सीकर हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना, इसको पूछा जा सकता है साथियों। नेक्स्ट पे हम चलते हैं। पर्यटन स्थल है और आपको उनको सम्मिलित करना है साथियों। कतरिया सर का नाम लेते ही आपको बीकानेर का ध्यान आता है, खेतड़ी महल का नाम लेते ही आपको झुंझुनू ध्यान आता है, सुंधा माता का अगर नाम लेते हैं तो जालोर ध्यान आता है, और आपका नागदा बात करें तो उदयपुर ध्यान है। कतरिया सर बीकानेर, खेतड़ी महल झुंझुनू के अंदर, सुंधा माता जालोर के अंदर, नागदा आपका बीकानेर के अंदर, सॉरी नागदा आपका उदयपुर के अंदर हो जाएगा साथियों। नेक्स्ट हम देखते हैं स्वामी केशवानंद का जन्म, इसमें मैंने आंसर वैसे लगे हुए आगे हैं तो कोई चलो कुछ ना है, आप थोड़ा सा एक बार इनको रीड आउट जरूर कर लें। स्वामी केशवानंद का जन्म सीकर के अंदर हो जाएगा। जयपुर फुट के जनक कौन थे? तो साथियों डॉक्टर पी के सेठी हो जाएंगे।
इंसान पहले इंसान फिर हिंदू या मुस्लिम है, ये संदेश किसका है? आचार्य तुलसी इसके लिए राइट हो जाएंगे। वागड़ की मीरा कहा कही जाती है साथियों गौरी बाई को। ना जाने कितनी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, हर बार आप एग्जाम उठाकर देखो उसमें ये क्वेश्चन देखने को मिलता है। लेकिन मैं आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, वागड़ की मीरा गौरी बाई को कहा जाता है, अगर मैं इसमें लिख दूं गौरी देवी, गौरी देवी किससे संबंधित है साथियों? हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ ली जाए। ये वाला चीज आप कमेंट करें जल्दी से, जितने साथी अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं लाइव, वो चीजें इसमें आप कमेंट कर कर सभी साथी बताएं कि गौरी देवी किससे संबंधित है। वीडियो के एंड में फिर हम इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। परमवीर चक्र से सम्मानित होने वाले प्रथम राजस्थानी की अगर मैं बात करूं तो पीरू सिंह हो जाएगा साथियों। कौन हो जाएगा? पीरू सिंह हो जाएगा। इसके अलावा नेक्स्ट हम चलते हैं पंडित झाबरमल, ये कुछ सुमेलित आपको करने हैं। पंडित झाबरमल शर्मा की अगर बात करें तो पत्रकारिता से संबंधित आ जाएंगे। शैतान सिंह जो थे आपके वीरता से संबंधित हो जाएंगे साथियों। जगजीत सिंह और गौरीबाई, गौरीबाई तो आपकी भक्ति से संबंधित हो गए और जगजीत सिंह जी जो है गायन शैली से संबंधित हो जाएंगे। वीडियो को पॉज कर कर इसको रीड डाउन करने का प्रयास करें, एक बार इसको थोड़ा सा दोबारा रिवाइज कर लें, देख लें। आज के वीडियो में इतना ही था साथियों। तो लेकिन अब हमने गौरी बाई की बात की, जिन साथियों ने गौरी बाई, सॉरी गौरी देवी हमने आपसे पूछा, जिन साथियों ने आंसर दिया बहुत अच्छी बात है। और आंसर राइट क्या रहने वाला है, गौरी देवी किससे संबंधित है, कहां से संबंधित है? एक बात तो ध्यान आना चाहिए कि गौरी बाई जोधपुर हो जाएगा, मांड गायन शैली से संबंधित आ जाएगा, मांड गायन शैली। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनने वाला है, ध्यान रखना। वीडियो एक बार आपको कैसा लगा कमेंट करें, सभी साथियों के साथ इसे शेयर करें। जो साथी चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन जो भी हमारे रहे वो उनको मिल सके। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद साथियों।